एक तरफ जहां आरजेडी बिहार की सत्ता से बाहर हो रही है, तो वहीं दूसरी तरफ राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की मुश्किल और भी बढ़ सकती है। हम बात कर रहे हैं Land For Job मामले को लेकर। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation। आज ईडी की तरफ से बड़ा फैसला आने वाला है, जहां राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। मामला तब का है जब राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव रेल मंत्री हुआ करते थे। वक्त राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव नौकरी के बदले लोगों को, लोगों से जमीन लिया करते थे और अब इस मामले में आज इनकी मुसीबत जो है वो बढ़ती हुई नजर आ रही है। दरअसल आपको बता दें कि लालू परिवार की परेशानी अब कम नहीं दिख रही है। बिहार में लालू नीतीश की दोस्ती के दरार के बीच रेलवे जमीन के बदले नौकरी देने के मामले में दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में आज फैसला आने वाला है। सबूतों और ईडी की तरफ से दायर किए गए चार्जशीट के अनुसार राउज एवेन्यू कोर्ट का निर्णय लालू परिवार की परेशानी बढ़ा सकता है। Land For Job मामले में 27 जनवरी शनिवार यानी कि आज के दिन राउज एवेन्यू कोर्ट पर अपना निर्णय देने वाली है। ऐसे में अब लोगों की नजर कोर्ट पर लगी हुई है। Land For Job मामले में ईडी के जांच के बाद पहली चार्जशीट, अ, कोर्ट में दाखिल की गई थी, जिसके पूर्व सीएम राबड़ी देवी, राज्यसभा सांसद मीसा भारती, दूसरी बेटी हेमा यादव सहित अन्य लोगों के ऊपर अपने नाम का चार्जशीट जो है वो किया गया था। Land For Job केस की सुनवाई पूरी करने के बाद 18 जनवरी को कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। इसके बाद 20 जनवरी को फैसला आने वाला था, लेकिन उस दिन फैसला नहीं आया और फैसला 27 जनवरी नई तारीख जो है वो मुकर्रर की गई। इसका इंतजार किया जा रहा था। Land For Job मामले में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव 29 जनवरी को और उनके बेटे बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव को 30 जनवरी के दिन पूछताछ के लिए दिल्ली के ईडी ऑफिस बुलाया गया था। इसको लेकर ईडी की टीम समन देने राबड़ी आवास पर पहुंची थी। तो हमने आपको कुछ दिन पहले ये बातें बताई थी कि Lalu Yadav और तेजस्वी यादव के लिए ईडी की तरफ से समन जो है राबड़ी आवास में दिया गया है और अब आज उस पर फैसला आने वाला है, जहां लालू प्रसाद यादव पर यह फैसला आने वाला है Land For Job मामले को लेकर राउज एवेन्यू कोर्ट में। और आपको बता दें कि, कि 30 जनवरी के दिन तेजस्वी यादव के ऊपर जो है इस मामले को लेकर फैसला जो है वो सुनाया जाएगा। तो आज अब हम आपको बताते रहेंगे, अपडेट करते रहेंगे कि लालू प्रसाद यादव के ऊपर आज राउज एवेन्यू कोर्ट से क्या फैसला आया है। आपको बता दें कि पूरा मामला लालू प्रसाद यादव केंद्र सरकार में रेल मंत्री हुआ करते थे, तो उस वक्त उन्होंने नौकरी के बदले कई लोगों से जमीन ली थी और इस मामले को लेकर लगातार लालू प्रसाद यादव को ईडी की तरफ से समन जो है वो जारी किया जा रहा था। और बीते दिन यानी कि कुछ दिन पहले ही ईडी की तरफ से राबड़ी आवास में समन भेजा गया था लालू और तेजस्वी को लेकर, और आज उसकी ओर से जो है वो फैसला आने वाला। देखना होगा कि फैसले में Lalu Yadav की मुश्किलें बढ़ती हैं या कम होती हैं, क्योंकि बिहार की राजनीति में एक तरफ राजद जो है वो, अ, मुश्किलों से घिरता हुआ नजर आ रहा है और दूसरी तरफ राजद के प्रमुख लालू प्रसाद यादव भी मुश्किलों से घिरते हुए नजर आ रहे हैं।